आज की इस वीडियो में आपको बिहार में एक न्यू वैकेंसी निकली है जिसके बारे में आपको बताऊंगा। सभी के लिए वैकेंसी है, ऑल इंडिया से कहीं से बिलोंग करते हैं अप्लाई कर सकते हैं। इसमें आपको सभी क्राइटेरिया दिया गया है, ऑफिशियल नोटिफिकेशन मैं आपको दिखाने वाला हूँ, बताने वाला हूँ, उसमें सभी कुछ आपको देखने के लिए मिलेगी। वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है जरूर से लाइक कर दीजिए, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही बेल आइकन प्रेस कर दीजिए जिनसे कि टेक्निकल फील्ड की जो भी सारी वैकेंसीज आती है इस चैनल के माध्यम से मिलती रहती है। साथ में और भी सारी जो वैकेंसी आती है सभी मैं कवर करने की पूरी कोशिश करता हूँ। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन के पिन कमेंट में दिया गया है, वहाँ से ज्वाइन होकर के रहिएगा। वहाँ पर जो भी लेटेस्ट अपडेट न्यूज़ पीडीएफ आती रहती है मैं वहाँ पर डाल देता हूँ। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं ये वैकेंसी कहाँ से आ रही है, तो देख सकते हैं कैबिनेट सेक्रेटरिएट डिपार्टमेंट की तरफ से ये वैकेंसी आ रही है, बिहार सरकार की तरफ से, सचिवालय विभाग की तरफ से ये वैकेंसी आ रही है। इसमें अगर आप दसवीं भी पास हैं तो इसमें अप्लाई कर पाएंगे। ओनली टेंथ पास इसमें क्वालिफिकेशन मांगा गया है, तो अगर आप टेंथ पास हैं, ऑब्वियसली सभी लोग टेंथ पास होंगे तो इसमें अप्लाई कर पाएंगे। इसका जो ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट नोटिस है इसके Official Website पर यहाँ पर दी गई है, जिसका नाम है यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म फॉर अपॉइंटमेंट, यहाँ पर बिहार भवन न्यू दिल्ली इसका नाम है ऑफिशियल रिक्रूटमेंट एडवर्टाइजमेंट का। चलिए इसका डिटेल एडवर्टाइजमेंट नोटिस आपको ओपन करके मैं दिखाता हूँ। देख सकते हैं ये विज्ञापन सूचना इसका ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट नोटिस है। यहाँ पर जो अलग अलग कैटेगरी में पोस्ट को इस तरह से डिवाइड किया गया है, जिसमें जो भी कैंडिडेट बिहार के मूल निवासी होंगे उन्हीं लोगों को इसमें रिजर्वेशन का लाभ मिलेगा। अगर आप अदर स्टेट से बिलोंग करेंगे तो आपको जनरल कैटेगरी या अनरिजर्व कैटेगरी में रखा जाएगा। इसमें आप लोग यहाँ पर देख पाएंगे इसका जो शैक्षणिक योग्यता है, सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त स्कूल से अगर आप दसवीं या मैट्रिक उत्तीर्ण हैं या उसके इक्विवेलेंट कोई क्वालिफिकेशन है तो आप लोग इसमें एलिजिबल हैं अप्लाई करने के लिए। और इसमें क्राइटेरिया दिया गया, मैं सभी कुछ आपको बताऊँगा। इसमें एज लिमिट का क्राइटेरिया दिया गया है जो कि एक आठ दो हज़ार बाईस, एक अगस्त दो हज़ार बाईस को मिनिमम आपका एटीन ईयर्स होना चाहिए। उसके बाद मैक्सिमम एज लिमिट यहाँ पर रखा गया है, जिसमें कि यूआर कैटेगरी के लिए थर्टी सेवन ईयर्स रखा गया है। जो भी ऐसे कैंडिडेट हैं जो महिला कैंडिडेट हैं, वुमेन कैंडिडेट हैं, उन लोगों के लिए चालीस ईयर्स इसमें रखा गया है। जो पिछड़ा वर्ग से बिलोंग करते हैं उन लोगों को फोर्टी ईयर्स रखा गया है। तो ये बस उसी के लिए जो भी ऐसे कैंडिडेट हैं जो बिहार के मूल निवासी हैं उन लोगों के लिए। जो अगर बिहार के अदर स्टेट से बिलोंग करते हैं, बिहार के अलावे किसी दूसरे स्टेट से, उन लोगों के लिए अनारक्षित वर्ग पुरुष का ये क्राइटेरिया इसमें रखा गया है। उसके बाद इसमें आपको लिखा गया है कि उम्मीदवार की न्यूनतम आयु 18 और अधिकतम आयु वही होगी जैसा कि राज्य सरकार के सामान्य प्रशासन विभाग में मेंशन है, उसका यहाँ पर डिटेल्स में दिया गया है। ऐसे कैंडिडेट जिनका एज ओवर एज हो गया है और संविदा पर काम कर रहे हैं उन लोगों को इसमें छूट दिया गया है, जो कि सामान्य प्रशासन विभाग में अलाउ किया है। आपको जो भी ऐसे कैंडिडेट हैं जो बहुत दिन से काम कर रहे हैं संविदा पर और उनका एज ज़्यादा हो चुका है, उन लोग को रिलैक्सेशन दिया जाता है। जो भी ऐसे कैंडिडेट हैं जो संविदा पर पहले से काम कर रहे हैं ये सेक्रेटरीट डिपार्टमेंट में, उन लोगों को इसमें छूट दिया जाएगा या प्रेफरेंस दिया जाएगा, वरीयता दी जाएगी। आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं जो भी ऐसे कैंडिडेट हैं जो कम से कम पाँच वर्ष का संविदा पर कार्यरत है, काम किए हैं, उन लोगों को। नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। तो इसमें लिखा है सात नंबर पॉइंट में उम्मीदवारों को स्वस्थ होना एवं साइकिल चलाने का ज्ञान होना आवश्यक होगा। महिला उम्मीदवार के मामले में साइकिल चलाने के ज्ञान से छूट रहेगी। तो इसमें ये क्राइटेरिया दिया गया है, इसको भी आपको फुलफिल करना होगा। आठ नंबर पॉइंट में लिखा गया है कि आवेदन पत्र के साथ जन्मतिथि, शैक्षणिक योग्यता, जाति प्रमाण पत्र, आवास प्रमाण पत्र आदि की अभिप्रमाणित प्रतियों के साथ पासपोर्ट साइज का फोटोग्राफ एवं स्वपता लिफाफा बत्तीस रुपये का आपको पोस्टल टिकट के साथ संलग्न करना आवश्यक है। तो ये जो फॉर्म है ऑफलाइन फॉर्म है, आपको ऑफलाइन अप्लाई करने होंगे। इसमें इसका ऑफिशियल ये फॉर्मेट दिया गया है, इसको आपको प्रिंट आउट लेना है, इसको सभी कुछ ट्रूली फिल करना है, यहाँ पर आपको फोटो चिपकाना है और इसको इसके एड्रेस पर सेंड करना होगा। लास्ट डेट जो सेंड करने का है वो है तीस दिसंबर 2022। तो इस डेट से पहले ज़रूर से इसको सेंड कर दीजिएगा, इस डेट तक पहुंच जाना चाहिए। यहाँ पर इसका जो पोस्टल एड्रेस आपको बत्तीस रुपये का, जो भी आप पोस्ट ऑफिस जाओगे सेंड करने के लिए तो वहाँ पर बोल दीजिएगा कि बत्तीस रुपये का पोस्टल टिकट यहाँ पर सेंड करना है साथ में। और किस एड्रेस पर सेंड करना है तो यहाँ पर दी गई है न्यू दिल्ली का एड्रेस है। इस पर आपको तीस बारह दो हज़ार बाईस शाम के पाँच बजे से पहले ज़रूर से पहुँच जाना चाहिए। और अगर आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है आधा अधूरा रहेगा तो आपका जो एप्लीकेशन कैंडिडेचर है वो रिजेक्ट किया जा सकता है। उसके बाद यहाँ पर दस नंबर पॉइंट में पढ़ सकते हैं, आरक्षण का लाभ बिहार राज्य के मूल निवासियों पर भी प्रभावी होगा। तो जो बिहार राज्य के मूल निवासी है, मैंने आपको पहले बताया, और बिहार की कोई वैकेंसी आती है तो जो बिहार के मूल निवासी है उन्हीं को रिजर्वेशन का लाभ मिलता है। अदर स्टेट के कैंडिडेट को जनरल कैटेगरी में रखा जाता है, उनको भी फॉर्म भरने का मौका दिया गया है और सभी वैकेंसी में दिया जाता है। ऑब्वियस बात है, यहाँ पर कोई भी अभी डोमिसाइल लागू नहीं है। उसके बाद तेरह नंबर पॉइंट में यहाँ पर लिखा गया है कि मंत्रिमंडल सचिवालय विभाग की अधिसूचना संख्या छः सौ इकसठ दिनांक तीन नौ दो हज़ार चौदह के द्वारा प्रदत्त नियमावली बिहार भवन नई दिल्ली समूह संवर्ग भर्ती प्रोन्नति एवं सेवा शर्त नियमावली 2014 के आलोक में न्यूनतम अर्हता पूर्ण करने पर बिहार भवन एवं संलग्न कार्यालय में कम से कम पाँच वर्ष तक लगातार संविदा पर संविदा के आधार पर कार्य अनुभव प्राप्त कर कार्यरत कर्मियों को बिहार भवन में नियुक्ति हेतु आरक्षण कोटिवार पैनल में प्राथमिकता दी जा सकेगी। तो जो भी ऐसे कैंडिडेट होंगे जो पाँच वर्ष तक लगातार काम किए हैं संविदा पर, उन लोगों को इसमें प्रीफरेंस दिया जाएगा। लेकिन इस वैकेंसी में क्या एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड है कहीं पर भी मेंशन नहीं है। तो जो भी ऐसे कैंडिडेट हैं जो इसमें अप्लाई करना चाहते हैं, इंटरेस्टेड हैं, ज़रूर से अप्लाई कर सकते हैं। जो भी ऐसे कैंडिडेट हैं जो टेंथ पास कर रखे हैं मिनिमम, वो लोग इसमें एलिजिबल हैं अप्लाई करने के लिए। दूसरा पॉइंट ये कि आप लोग के मन में आएगा कि इसमें सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहने वाली है, क्या इसमें एग्जाम होगा कि नहीं होगा। तो इसमें कोई भी मेंशन नहीं किया गया है कि आपका एग्जाम होगा कि नहीं होगा। तो हो सकता है आपका जो भी मार्क आया उसी के आधार पर आपका इसमें सिलेक्शन होगी, कोई भी आपका एग्जामिनेशन नहीं लिया जा सकता है। यहाँ पर आप लोग जो शैक्षणिक योग्यता में आपको यहाँ पर टेंथ का डिटेल्स डालना है, उसका बोर्ड यूनिवर्सिटी प्रतिशत कितना आपको उसमें मार्क आया है और किस वर्ष में आप उत्तीर्ण हुए आपको यहाँ पर डालना है। उसके बाद पूर्व में किसी सरकारी या सार्वजनिक उपक्रम के गेस्ट हाउस में कार्यरत करने का अगर अनुभव है तो यहाँ पर डाल सकते हैं, नहीं है तो आप लोग इसको छोड़ सकते हैं। और इसमें आपको साइन कर देना है, डेट डाल देना है। तो ये है इसका एप्लीकेशन फॉर्मेट। आपको ये मेरा टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या कमेंट सेक्शन के पिन कमेंट में टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया है, वहाँ से ज्वाइन होकर के रहिए। वहाँ पर मैं ये पीडीएफ डाल दूँगा, वहाँ से आसानी से इसको डाउनलोड कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं।
और आप लोग इसको अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करना ऑफलाइन आपको अप्लाई करना होगा, कहीं पर भी ये ऑनलाइन अप्लाई नहीं हो रहा है तो आपको पोस्ट ऑफिस के माध्यम से इसको अप्लाई करना होगा। पोस्ट ऑफिस में आपको बत्तीस रुपये का डाक टिकट लगा कर लगाना होगा, वहाँ पर जाइएगा बोलिएगा तो वहाँ पर कर देगा। सभी पोस्टल कोड में आपको ये अवेलेबल होगा, आप लोग वहाँ भी जा कर के अप्लाई कर सकते हैं। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगा हो ज़रूर से लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, जिनसे कि आपको और भी सारी जो भी जॉब्स वैकेंसी आती है बिहार में आएगी वो तो मैं बताता ही हूँ, और भी सारे अदर स्टेट्स में सभी जगह के आती है, मैं आपको इस चैनल के माध्यम से अपडेट देते रहूँगा। देख सकते हैं ये सभी हमारे टेलीग्राम चैनल है, यहाँ से ज़रूर से ज्वाइन होकर करिएगा। यहाँ पर भी आपको सभी पीडीएफ मिलती रहती है। ये जो चैनल है KKSINDIAN, ये हमारा मेन चैनल है, जिसमें कि यहाँ पर आप लोग देख पाएंगे उन्नीस हज़ार से ज़्यादा लोग यहाँ से जुड़े हुए हैं। तो यहाँ से जुड़े रहिए ज़रूर से, क्योंकि यहाँ पर सभी तरह के अपडेट आपको मिलती रहती है। यहाँ पर आपको जो भी मैं वीडियो बनाता हूँ सभी की लिंक लास्ट डेट के साथ मैं यहाँ पर डाल देता हूँ इस वाले चैनल में। और उसके बाद जो सभी चैनल है यहाँ पर आपको अलग अलग ब्रांच के लिए देखने के लिए मिलेगी, जिसमें civil, mechanical, electrical, electronics, computer science, ये सभी ब्रांच का अलग अलग चैनल है, जिसमें ज्वाइन होकर के रहिएगा। इसमें पार्टिकुलर उसी ब्रांच के लिए जो भी वैकेंसी आती है मैं पीडीएफ के साथ यहाँ पर लिंक्स के साथ डाल देता हूँ, तो यहाँ से आप लोग पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। लास्ट डेट, स्टार्ट डेट देख सकते हैं। यहाँ पर जो भी डिटेल्स रहती है मैं यहाँ पर उसके साथ डाल देता हूँ ओनली पीडीएफ। तो ज़रूर से ज्वाइन होकर के रहिएगा, ये सभी चैनल में आपके लिए बेनिफिट होने वाला है।